दिल्ली समेत उत्तर प्रदेश में भी मौसम हर 24 घंटे में बदल रहा है। कभी तेज गर्मी और गर्म हवाएँ चल रही हैं तो कभी ठंडी हवाएँ चलने के साथ ही बूंदाबांदी और गरज चमक के साथ बारिश हो रही है। और एक बार फिर से और अब एक बार फिर से अगले दो दिनों तक उत्तर प्रदेश में मौसम खराब होने की आशंका है। लखनऊ मौसम केंद्र के मुताबिक शनिवार और रविवार को लखनऊ समेत उत्तर प्रदेश के ज़्यादातर जिलों में, खासतौर पर पश्चिमी उत्तर प्रदेश में गरज चमक के साथ तेज बारिश होगी। तूफान चलने का भी पूर्वानुमान जारी किया गया है, यानी हवाएँ 50 से 60 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से चलेंगी। कहीं कहीं पर ओले गिरने की भी चेतावनी दी जा रही है। लखनऊ मौसम केंद्र ने लोगों को इस दौरान घरों में ही रहने की सलाह दी है। लखनऊ मौसम केंद्र के मुताबिक छियालीस जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। वहीं कल बांदा, चित्रकूट, कौशाम्बी, प्रयागराज, फतेहपुर, प्रतापगढ़, सोनभद्र, मिर्जापुर, चंदौली, वाराणसी, संत कबीर नगर, जौनपुर, गाजीपुर, कानपुर देहात, कानपुर शहर, उन्नाव, लखनऊ, रायबरेली, अमेठी, सुल्तानपुर, सहारनपुर, शामली, मुजफ्फरनगर, बागपत, मेरठ, गाजियाबाद, हापुड़, गौतम बुद्ध नगर, बुलंदशहर, आगरा, फिरोजाबाद, मैनपुरी, इटावा, औरैया, बिजनौर, अमरोहा, मुरादाबाद, रामपुर, बरेली, पीलीभीत, संभल, जालौ जालौन, हमीरपुर, महोबा, झांसी और ललितपुर में तेज बारिश के साथ ही बिजली गिरने की आशंका जताई जा रही थी। इसी के साथ लखनऊ मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक मोहम्मद दानिश ने बताया है कि यूपी में दोपहर के बाद मौसम बिगड़ने की आशंका है। इस दौरान तेज हवाएँ चलने की भी आशंका जताई जा रही है। उन्होंने ये भी जानकारी दी है कि मौसम बिगड़ने की बड़ी वजह यह है कि मध्य प्रदेश और पाकिस्तान से एक पश्चिमी विक्षोभ आ रहा है और उसी वजह से मौसम बिगड़ जाएगा। इसी के साथ राजधानी दिल्ली में आज का अधिकतम तापमान पैंतीस डिग्री सेल्सियस पर दर्ज किया गया है, जबकि न्यूनतम तापमान की बात करें तो ये पच्चीस डिग्री सेल्सियस पर दर्ज किया गया है। इसी के साथ 10 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएँ चलेंगी। आर्द्रता का स्तर इक्यानवे प्रतिशत दर्ज किया गया है। इसी के साथ ए क्यू I level भी लगातार खराब श्रेणी में दर्ज किया जा रहा है और इसका अंक 301 पर बना हुआ है।